सुप्रभात मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब सही होंगे और अपने घर पर सुरक्षित होंगे। प्यारे बच्चों, जैसा कि कल हमने पार्ट दो ठीक काम करे की दोहराई की और उसका कार्यपत्र किया, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सबने अपना कार्यपत्र अपने आप अच्छे से किया होगा। आज हम पार्ट तीन दादी का गाँव शुरू करेंगे, ठीक है? और उसके बाद हम इस पर चर्चा करेंगे। जैसा कि आप में से भी कुछ ऐसे बच्चे होंगे जिनके दादा दादी गाँव में रहते होंगे और गाँव में आप उनसे मिलने जाते होंगे, वो आपसे यहाँ मिलने आते होंगे। कुछ लोग अभी भी अपने दादा दादी के साथ रहते हैं। तो हम पाठ पढ़ने के बाद चर्चा करेंगे कि यहाँ पर जो पाठ दिया गया है और पाठ में दादी का गाँव दिखाया गया है, उसमें और आपके दादा दादी के गाँव में क्या फ़र्क है, क्या अंतर है। तो चलिए यह जानने के लिए हम सबसे पहले दादी का गाँव पाठ पढ़ेंगे। आप अपनी हिंदी भाषा माधुरी की पुस्तक निकाल लीजिए और पाठ छः पर, पेज छः पर पाठ तीन निकाल लीजिए। तो चलिए बच्चों, तैयार हैं आप सब? सबसे पहले हम चित्र जो इस पाठ में दर्शाया गया है उस पर चर्चा करेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं, चित्र में हमें कुछ लोग पढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। एक तरफ बच्चे पढ़ रहे हैं और दूसरी तरफ बड़े लोग पढ़ रहे हैं। सभी लोग नीचे बैठकर पढ़ रहे हैं। दूसरी तरफ हमें पीछे कुछ घर दिखाई दे रहे हैं जो कि थोड़ा कच्चे हैं, छोटे हैं और ऐसे घर हम केवल गाँव में ही देख पाते हैं। एक किसान अपनी पत्नी के साथ खेतों की तरफ जा रहा है। तो चित्र से हमें इस गाँव के बारे में थोड़ा पता चल गया है और थोड़ा हम इस पाठ के माध्यम से जानेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम पाठ में दिए गए नए शब्दों को पढ़ते हैं। पहला शब्द रेलगाड़ी, रेलगाड़ी। दूसरा घोंसले, सुथरी, थकान, पाठशाला, हरियाली, किनारे, चहचहाहट। तो प्यारे बच्चों, हमने नए शब्द पढ़ लिए हैं। अब हम पाठ पढ़ना शुरू करेंगे और इन नए शब्दों को हम पाठ के बीच में देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पाठ। आप भी अपनी पेंसिल निकाल लीजिए और इस प्रकार पेंसिल रखकर पढ़ना शुरू करेंगे। दादी का गांव शहर से बहुत दूर है। पहले वहाँ बस नहीं जाती थी, अब वहाँ बसें जाती हैं। गांव में बिजली भी आ गई है। गांव में सड़क बन गई है। वहाँ रेलगाड़ी नहीं जाती। वहाँ घास फूस के बहुत मकान हैं। वहाँ एक पाठशाला भी है। दिन में लड़के लड़कियाँ पढ़ते हैं। रात को ऐसे बड़ों को पढ़ाया लिखाया जाता है जो पढ़े लिखे नहीं हैं। प्यारे बच्चों, जो जो यहाँ पर दादी का गांव दिखाया गया है, वह गांव से, वह गांव शहर से बहुत दूर है। पहले यहाँ पर बसें नहीं जाती थी, लेकिन अब वहाँ पर बसें चलने लग गई है। गांव में बिजली भी आ गई है, सड़कें बन गई हैं, लेकिन वहाँ पर अभी तक रेलगाड़ी नहीं जाती। घास फूस के बहुत सारे मकान हैं और एक छोटी सी पाठशाला यानी कि स्कूल भी है, जिसमें दिन में बच्चे पढ़ते हैं और रात को ऐसे बड़े लोगों को पढ़ाया जाता है जिन्होंने बचपन में पढ़ाई नहीं की थी, लेकिन अब वो पढ़ना चाहते हैं। चलिए आगे देखते हैं। गांव की गलियां साफ सुथरी हैं, दूर तक चारों ओर हरियाली ही हरियाली है। गांव की औरतें और आदमी खेतों में काम करते हैं। ठंडी हवा खेतों में काम करने वालों की सारी थकान दूर कर देती है। आप देख रहे हैं कि लोग बाग अपने गांव को साफ रखते हैं, वहाँ पर गलियां साफ सुथरी हैं, चारों तरफ दूर दूर तक हरियाली दिखाई देती है, क्योंकि गांव में पेड़ पौधे ज़्यादा होते हैं। गांव की औरतें और आदमी खेतों में काम करते हैं और क्योंकि चारों तरफ हरियाली ही हरियाली है तो ठंडी हवाएं चलती हैं। ठंडी हवा से किसान की सारी थकान दूर हो जाती है।
खेतों के किनारे किनारे आम और जामुन के पेड़ हैं। यहाँ पेड़ नहीं काटते। देखो बच्चों, गाँव में लोग पढ़े लिखे नहीं होते, कम पढ़े लिखे होते हैं, फिर भी वो भगवान की, प्रकृति की दी हुई अनमोल चीज़ों की देखभाल करते हैं, जैसे कि वो पेड़ काटना पसंद नहीं करते। इन पेड़ों पर पंछियों के घोंसले हैं। शाम को पंछियों की चहचहाहट मन को मोह लेती है। यहाँ भागदौड़ नहीं है, सब मिलजुल कर रहते हैं। जैसा कि आपने पढ़ा कि यहाँ पर लोग पेड़ पौधे नहीं काटते और इन पेड़ों पर जो है अलग अलग तरह के पक्षी अपना घोंसला बना लेते हैं और शाम को ये पक्षी, ये पंछी चहचहाहट करते हैं और इससे सबका मन खुश हो जाता है। लोगों की ज़िंदगी इतनी भागदौड़ भरी नहीं है जैसा कि शहरों में होती है। सब लोग मिलजुल कर रहते हैं। मुझे बार बार दादी के गाँव जाना बहुत अच्छा लगता है। तो जिस प्रकार यहाँ पर बच्चे ने अपने दादी के गाँव के बारे में बताया, उसी प्रकार प्यारे बच्चों, आप भी अपने दादा दादी से अपने गाँव के बारे में पूछें और मैम को बताएँ। चलिए अब हम पाठ में दिए गए कुछ और नए शब्दों पर नज़र डालते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, यहाँ पर पहले से ही आठ नए शब्द दिए गए हैं। पाठ के अंदर हम कुछ और शब्दों को रेखांकित करेंगे इस प्रकार और नंबर डालेंगे। बिजली, लड़कियाँ, पढ़ाया, लिखाया, गलियाँ, औरतें, पंछियों, जामुन। तो प्यारे बच्चों, आप भी इस प्रकार अपनी पुस्तक में इन नए शब्दों को रेखांकित करेंगे और उन पर नंबर डालेंगे। उसके बाद आप इन नए शब्दों को अपनी पुस्तिका में लिखेंगे। प्यारे बच्चों, साथ ही आप पाठ भी पढ़ेंगे। आज की कक्षा यहीं पर समाप्त होती है। धन्यवाद।